नमस्कार, आप देख रहे हैं live लगातार, मैं हूं अरुण कुमार। हम आज खास बातचीत में पुलिस अधीक्षक गढ़वा अंजनी कुमार झा सर के पास मौजूद हैं। आज हम जानेंगे सुरक्षा व्यवस्था पर और लगातार जब से सर गढ़वा जिला में प्रभार लिए हैं तब से आपराधिक घटनाओं में काफ़ी कमी आई है। सर से ही हम जानते हैं क्या कहते हैं सर। सर
गढ़वा का जहाँ तक बात है, यहाँ पर अगर इस इस प्रकार का परसेप्शन अगर बन रहा है कि यहाँ पर क्राइम कम कम हो रहा है, क्योंकि कोई भी जो पुलिस का कार्य होता है वो अल्टीमेटली जो वहाँ के पब्लिक हैं वो क्या परसीव कर रहे हैं उसको, वो मैटर करता है। और डेटा के बारे में भी बात करें तो निश्चित रूप से देखिए, क्राइम ऐसा चीज़ है कि क्राइम को रोका नहीं जा सकता है, कुछ क्राइम घटेंगे ही घटेंगे। पुलिस का यही काम होता है कि जब एक बार क्राइम की कोई घटना, कोई आपराधिक वारदात होती है तो उसमें जो लोग शामिल है अपराधकर्मी उनको गिरफ्तार करें, कांड का उद्भेदन करें, जिससे कि फ्यूचर में कोई इस प्रकार का क्राइम ना करे। तो इसको लेकर हम लोग के द्वारा लगातार प्रयास किया जा रहा है और आप लोग देख भी रहे होंगे कि जो भी वारदातें यहाँ पर हुई है, कोई भी, चाहे वो कोई ऐसा मर्डर का कोई केस रहा हो जो कि किसी अज्ञात के विरुद्ध दर्ज हुआ हो, जहाँ पर कि लोगों को मालूम नहीं है किसने हत्या की है, बर्गलरी के जो केसेस हैं, लूट के जो केसेस हैं, उन सभी केसेस का उद्भेदन करते हुए जो अपराधकर्मियों को गिरफ्तार करने के लिए पुलिस के द्वारा काम किया जा रहा है।
सर अभी आ, जो पेयजल की कह सकते हैं पाइपलाइन की जो कार्य चल रही थी उसमें आ, कुछ चार पांच नकाबपोश आकर मारपीट की घटना का अंजाम दिए थे, काम बंद करा दिए थे, लेकिन 24 घंटे के अंदर में चार लोगों को गिरफ्तार कर जेल के सलाखों के पीछे भेजना। सर
जी, जो घटना आप बता रहे हैं वो चिनिया थाना क्षेत्र के अंतर्गत ये घटना घटी थी, जहाँ पर कि एक महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट में काम किया जा रहा था और जैसा आप बता रहे हैं बिल्कुल वैसा ही हुआ था कि विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स हम लोगों ने जो वहाँ पर मारपीट करने वाले लोग थे उनको आइडेंटिफाई करते हुए और उनको जेल भी भेजा और साथ में ये भी पता किया है कि और कौन से ऐसे लोग हैं जो उसके साथ शामिल हैं और उनको भी जल्द से जल्द गिरफ्तार करके हम लोग उनको भी कानूनी कार्रवाई जो है वो करेंगे।
सर ज़मीन की समस्या अधिकतर आती, थाना हो या आपके स्तर तक भी आ जाते हैं कुछ लोग, लेकिन उस पहल के लिए थाने में थाना दिवस भी मनाया जा रहा है, क्या उस पर क्या कहेंगे सर?
गढ़वा में जो मैंने देखा है, यहाँ के जो केसेस रिपोर्टेड होते हैं उसमें एक बड़ा जो संख्या होता है, पोर्शन होता है, वो ऐसे केसेस का होता है जिसके कि मूल में ज़मीन विवाद ही होता है। भूमि विवाद के कारण या तो किसी प्रकार के मारपीट की घटनाएं घटती है या फिर इवन एक्सट्रीम केसेस में मर्डर के केसेस भी होते हैं। तो ज़रूरी है कि इसका जो मूल कारण है, जो भूमि विवाद है, उसको एड्रेस किया जाए। और जैसा कि आप जानते होंगे कि भूमि विवाद जो है वो डायरेक्टली जब तक वो लॉ एंड ऑर्डर का इशू या किसी क्राइम की पॉसिबिलिटी की तरफ नहीं जा रहा होता है तब तक डायरेक्टली हम लोग को उसमें इन्वॉल्व नहीं होना होता है, क्योंकि ये अंचल का काम है, ज़मीन से रिलेटेड मैटर्स है। लेकिन फिर भी अल्टीमेटली क्राइम को कंट्रोल करना है और इस तरीके के केसेस ना हो वो भी ज़रूरी है। इसको लेके मैंने कुछ निर्देश दिए थे अपने सभी थाना प्रभारियों को कि जो मंथ है उसमें दो दिन, जो फर्स्ट और थर्ड ट्यूसडे, उस दिन थाना दिवस का आयोजन किया जाए। थाना दिवस में चूँकि लैंड से रिलेटेड मैटर है, इसलिए जो संबंधित सर्किल हैं वहाँ के प्रेफरेबली जो अंचलाधिकारी हैं वो से वो अनुपस्थित है, तो अंचल के किसी अन्य जो पदाधिकारी हैं उनकी उपस्थिति में कराया जाए, सभी पार्टी को बुलाया जाए, सभी के जो कागजात हैं उनको देखकर जहाँ तक संभव हो पाए चीज़ों को सॉल्यूशन निकाला जाए, ताकि अनावश्यक रूप से लोग एक तो क्राइम ना हो और दूसरा जो इस तरीके के केसेस करके दोनों पार्टी जो लिटिगेशन में फंसी रहती है तो उनको भी निजात मिले। तो इसको लेकर कुछ महीने पहले से ये काम किया जा रहा है और आने वाले समय में हमें पूर्ण विश्वास है कि इसमें और पॉजिटिव रिजल्ट आएंगे।
सर 24 जनवरी, लगभग 26 जनवरी से दो दिन पहले बहेरा टोली में भंडरिया का लैंड माइंस मिला था। तत्परता पुलिस की काम आई कि एक बड़ी घटना टल गई। सर क्या संदेश देना चाहेंगे जो इस तरह के लगातार आ, मतलब वारदात का अंजाम देने की कोशिश किया जाता है सर उग्रवादियों के द्वारा?
उग्रवादियों का जहाँ तक सवाल है, माओवादियों का सवाल है, तो गढ़वा की जो पिछले कुछ सालों में क्या यहाँ का परिदृश्य रहा है, इससे सभी लोग अवगत ही होंगे। और नक्सलवाद तो ख़त्म होने के कगार पे आ चुका है, ये हर कोई व्यक्ति स्वीकार करेगा। आज हमारा गढ़वा ज़िला को ले लीजिए तो उसमें जितने भी थाने हैं आज के डेट में एक थाने के भी कुछ इलाके, मतलब काफ़ी सीमित इलाका है जो कि आप लोग जान रहे हैं कि बूढ़ा पहाड़ का इलाका है, उसको छोड़कर नक्सलियों की कहीं भी उपस्थिति नहीं है। और जिन इलाकों में उनकी उपस्थिति भी है उनमें भी हम लोग जो लगातार काम करते हैं, जो अभियान चलाते हैं, पुलिस है या फिर हमारी सिस्टर एजेंसी जो सीआरपीएफ यहाँ पर इसी काम के लिए डिप्लॉय किया गया है, उनके साथ जो हम लोग लगातार प्रयास कर रहे हैं उसमें आप देखते होंगे कि इन क्षेत्रों में भी कोई घटना कारित करने का प्रयास किया जाता है तो समय रहते हुए हम लोग जो आवश्यक कार्रवाई है वो कर लेते हैं। और आपने जो बताया बहिरा टोली में जो, जो कैंप बन रहा था उसके पास में ही जो हमें मिला ये आईडी जो प्लांट करके रखा गया था, निश्चित रूप से इन क्षेत्रों में प्लांट अगर करके रखा जाता है तो सिक्योरिटी फोर्सेस को नुकसान देना ही पर्पस होता है, तो उसको हम लोग समय रहते हुए पता कर पाए। और जो बहिरा टोली जो आप बता रहे हैं वहाँ हम लोग का कैंप निर्माणाधीन है और अब तक सबसे क्लोजेस्ट हम लोग अगर कहें बूढ़ा पहाड़ के नज़दीक हम लोग जो पहुँच चुके हैं, या जो छत्तीसगढ़ और झारखंड की हमारी जो सीमा है, जो जहाँ नक्सलियों की थोड़ी बहुत उपस्थिति, जो अंत, अंतिम उपस्थिति जो बची हुई है, वहाँ के बहुत क्लोज पहुँच चुके हैं। तो निश्चित रूप से कैंप बनेगा तो सामने में बौखलाहट होगी, लेकिन हम लोग नक्सलवाद के खिलाफ जो इफेक्टिवली जो कार्रवाई कर रहे हैं वो आगे भी करते रहेंगे।
सर लगातार जो है कि कोशिश की जा रही है कि मुख्य धारा में लौट जाएँ, आपका क्या संदेश रहेगा सर गढ़वा जिले की अगर हम बात करें जो लोग बचे हुए हैं?
जी, ये झारखंड सरकार का जो नक्सलवाद से निपटने के लिए जो मल्टीपल प्रॉन्ज स्ट्रैटेजी है, जिसमें कि एक और तो सिक्योरिटी फोर्सेस अपना ऑपरेशन चलाती है। बाकी दूसरा उसका अहम हिस्सा ये है कि जो लोग इस नक्सलवाद में संलिप्त हैं उन्हें अगर ये एहसास हो कि वो गलत भटक गए हैं, गलत राह पर चले गए हैं, तो उनके लिए एक पॉलिसी हमारे झारखंड सरकार की है कि जिसके अंतर्गत उनको आर्थिक लाभ भी दिया जाता है और अन्य कई कई तरीके के लाभ उन सब की व्यवस्था की जाएगी। और हमारी अपील रहेगी सभी नक्सलियों से जो भी नक्सलवाद में लिप्त हैं कि वो हथियार डालकर हमारे सामने आत्मसमर्पण करें। हमारा हमारे लिए हमेशा उनके उनके लिए हम तैयार हैं।
अंतिम दो सवाल पूछेंगे मात्र सर हम। गढ़वा अगर शहर की बात करें तो शहर में सीसीटीवी कैमरे से लैस है, उस पर पैनी नज़र पुलिस की है सर। लेकिन अगर हम थाने क्षेत्र की बात करें तो थाने कितने थाने ऐसे सर जहाँ पे सीसीटीवी काम कर रहे हैं सर?
देखिए, सरकारी स्तर पर जो सीसीटीवी अभी लगे हैं वो एकमात्र गढ़वा थाना में ही है इलाके में, और उसमें सीसीटीवी सभी काम नहीं कर रहे हैं। और चूँकि नगर परिषद के द्वारा ये लगाया गया था तो हम लोग बात करके इसको ठीक कराने के लिए भी काम कर रहे हैं। वो हो जाएगा। इसके अलावा हम लोग लगातार हर जगह लोगों के साथ जो खास करके जो व्यवसायी वर्ग है, पेट्रोल पंप चलाते हैं, बैंक्स हमारे हैं, उनके साथ ही बैठक करके उनको भी ये प्रमोट किया जा रहा है, इनकरेज किया जा रहा है कि आप लोग भी सीसीटीवी कैमरा अपने प्रतिष्ठान के आसपास अधिष्ठापित करें, जिससे कि कोई भी क्राइम की घटनाएँ घटती है तो सबसे ज़्यादा आप जान रहे हैं कि यही वर्ग प्रभावित होते हैं, चाहे कोई क्राइम की घटना, कोई बर्गलरी ये सब हो जाए। तो हमारा प्रयास ये भी है कि जो जनता के सहयोग से भी इस दिशा में हम लोग काम करें।
सर शायद एक चीज़ आपको पता नहीं याद है कि नहीं, लेकिन मुझे याद है sir, Palamu DIG Vipul Shukla sir हुआ करते थे तो आ, पुलिस के जवान हो, छोटे अधिकारी, बड़े अधिकारी हो, सबका ख्याल रखा जाता था कि तनाव उत्पन्न न हो, घर से दूर रहते हैं, घर से दूर रहकर ड्यूटी करते हैं सर। आ, क्या लगता है कि उसको अभी भी जारी रखने की ज़रूरत है ताकि टेंशन में रहते हैं, कोई परेशानी में रहते हैं जवान लोग हों, अधिकारी पदाधिकारी लोग हों, सर क्या कहना चाहेंगे आप?
ये प्रयास चल रहा है, ये जो सिस्टम है मैं एग्जैक्टली नहीं पता मुझे कि एग्जैक्टली क्या आ, किस तरीके से चल रहा था, बट अभी वर्तमान में सभी थाना प्रभारियों को, थाना प्रभारी के साथ साथ जो सब डिविजनल पुलिस ऑफिसर्स हैं, इंस्पेक्टर्स हैं, सभी को ये निर्देश दिया गया और सभी के द्वारा किया जा रहा है कि हर संडे जो अपने जो भी वहाँ पे पदस्थापित प्रतिनियुक्त पुलिसकर्मी हैं उनके साथ एक बैठक किया जाए, उनको सुबह के टाइम में मिले उनके साथ और उनसे वन टू वन पूछा जाए कि किसी को किसी प्रकार का किसी भी प्रकार का इशू हो सकता है, हो सकता है पर्सनल लेवल पे इशू हो, प्रोफेशनल लेवल पे इशू हो, क्या उनको इशूज़ हैं और उसका किस तरीके से हम लोग उसमें कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। तो ऐसे कई वाक़ये होते हैं जहाँ पर कि हम लोग कभी काफ़ी दफ़ा ये होता है किसी का भूमि विवाद अपने जगह पे होता है, किसी दूसरे स्टेट का होता है, तो हम लोग वहाँ के संबंधित पदाधिकारियों से संपर्क करके उनको बताते हैं कि ये चूँकि पुलिस के कर्मी की जो नेचर ऑफ ड्यूटी ऐसा है जहाँ पर कि वो बार बार अपने घर या यहाँ नहीं आ सकते हैं, तो उनका निस्तारण किया जाए। और आप जो बता रहे हैं कि न केवल हमारे झारखंड के इस ज़िले के पुलिसकर्मी, बल्कि हम लोगों से कभी-कभी सीआरपीएफ में कोई, जेएनके में कोई पोस्टेड कमांडेंट होते हैं, आर्मी के हमारे काफ़ी सीनियर ऑफिसर्स होते हैं जो हम लोगों से कांटेक्ट करते हैं। उनका भी यही रहता है कि उनके जो जवान हैं, उनके जो कर्मी हैं, वो चूँकि काफ़ी विषम परिस्थितियों में रहकर कोई बॉर्डर पे रहता है, वो वो काम कर रहे हैं, तो उनका जो इशूज़ है, जो पर्सनल इशूज़ हैं, डायरेक्टली तो हमें रिजॉल्व नहीं करना है, लेकिन एक एक हमारी जिम्मेदारी बनती है इसमें, मोरली कहिए या प्रोफेशनली जो भी कहिए, वो जिम्मेदारी के तहत ये हम लोग के स्तर से भी प्रयास किया जाता है और हम लोग के द्वारा भी अपने जो पुलिसकर्मी हैं उनके लिए भी ये काम किया जा रहा है।
सर अंतिम सवाल, पब्लिक और पुलिस में समन्वय लगातार कोशिश की जा रही है, उसमें क्या संदेश देना चाहेंगे पब्लिक को?
देखिए, पब्लिक के लिए ही प्रशासन कोई भी जो है वो पब्लिक के लिए ही है, चाहे वो पुलिस हो या कोई एडमिनिस्ट्रेशन का कोई दूसरा विंग हो। तो इसलिए ज़रूरी है कि उनके लिए जब काम कर रहे हों और उनके सहयोग भी काफ़ी ज़्यादा आवश्यक होता है, और वो सहयोग हम लोग किस तरीके से हासिल करें, वो जब हम अपने कामों से उनका सही, उनके प्रति एक जो हमारे प्रति उनका एक पॉजिटिव अगर एटीट्यूड डेवलप होगा तो निश्चित रूप से हम लोग को पुलिसिंग में आगे सहूलियत होगी। और इसको लेकर आप लोग देखते भी होंगे कि अनेक तरह के सामुदायिक पुलिसिंग के कई तरीके के काम होते हैं जो हम लोग के द्वारा किए जाते हैं। खास करके जो हमारे सुदूरवर्ती इलाके हैं वहाँ पर सामुदायिक पुलिसिंग के अंतर्गत जो विभिन्न तरीके के आपके खेल की प्रतियोगिताएँ आयोजित की जाती है। कोविड काल में आपने देखा होगा कि उपकरण बैंक के तहत जो बच्चे थे जो हमारे पढ़ाई लिखाई से किसी कारण से वंचित रह जा रहे थे, उनके पास मोबाइल इत्यादि साधन नहीं थे, उनको उस उपकरण बैंक के अंतर्गत जो हम लोग के इनफैक्ट पूरे स्टेट लेवल पे हो रहा था, हम लोग के जो वर्तमान जो डीजीपी महोदय हैं उनके निर्देशन में ही हो रहा था, ये हो रहा है। हम लोग आने वाले समय में सुदूरवर्ती इलाकों में मेडिकल कैंप्स लगाने वाले हैं। तो ये सारा का सारा जो प्रयास जो है वो इसी कॉन्सेप्ट के अंतर्गत है कि पुलिस और पब्लिक जब साथ मिलकर काम करेगी तभी एक बेहतर कानून व्यवस्था कायम होगा और अपराध मुक्त जो है वो समाज हम लोग स्थापित कर पाएंगे।
थैंक यू सर, बहुत बहुत धन्यवाद। तो हमारे साथ पुलिस अधीक्षक गढ़वा अंजनी कुमार झा सर बात कर रहे थे और आपने सुना कि किस तरह से पब्लिक और पुलिस के बीच समन्वय की बात हुई। जहाँ तक अगर बात करें हम तनाव की बात करें, टेंशन की, तो ऐसे में सर का भी मानना है कि बिल्कुल हम लोग उस दिशा में पहल कर रहे हैं ताकि कोई भी बाहर से अन्य ज़िलों से आकर यहाँ पे ड्यूटी पोस्टेड हैं और ड्यूटी कर रहे हैं तो बिल्कुल वो सभी लोगों का ध्यान रखा जा रहा है। और हम फिर से वही बात दोहराते हैं कि 24 घंटे के अंदर में सर की तत्परता में ये कह सकते हैं कि सर की तत्परता से ही 24 घंटे में जो आ, पानी की जो वर्क चल रही थी उसमें आ, चार लोगों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया। तो ऐसे में कह सकते हैं कि लगातार गढ़वा पुलिस एक अच्छे दिशा में काम कर रही है। live लगातार गढ़वा से मैं अरुण कुमार।
न्यूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे लगातार डॉट इन के साथ।